अक्टूबर चार बीजेपी हरियाणा से बाहर।
अब हिसाब देगी जनता इनको कांग्रेस के हाथ के ऊपर चोट मारकर और चार अक्टूबर को यहाँ चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी को मुख्यमंत्री बनाकर एक आम जन की सरकार जो है बने, बनेगी।
हम्म।
लोग परेशान हो चुके हैं बीजेपी सरकार से। हर लोगों को परेशानी दी है, किसान परेशान, व्यापारी परेशान, महिलाएं परेशान, महिलाओं पर अत्याचार, हर तरह से परेशान पब्लिक।
जनता चाहती है काम। इन लोगों ने बीजेपी और जेजेपी वालों ने कोई काम नहीं किया, इन्होंने सिर्फ झूठ बोलने के सिवा कुछ नहीं किया।
हरियाणा में कांग्रेस की पैंसठ सत्तर सीटें आएंगी, सरकार बन रही है।
हम्म।
इन्होंने सारी सरकारी एजेंसियों को बेच डाला, जो हमारे भारत देश को कांग्रेस पार्टी की विचारधारा ने आजाद कराया। आजाद करवाने के बाद में इस देश में एम्स बनाई, रेलवे चली, जल के अंदर पनडुब्बी चली, आकाश में एरोप्लेन चले, लेकिन आज उन सभी का प्राइवेट, सबका निजीकरण कर दिया।
कह रहे हरियाणा में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। एक अक्टूबर को वोटिंग होनी है, चार अक्टूबर को रिजल्ट आएंगे। देखने वाली बात यह होगी कि क्या बीजेपी फिर से सत्ता में वापसी करेगी या फिर वहां कांग्रेस ऐसा कुछ खेला करने जा रही है। क्योंकि लोकसभा चुनाव का जब परिणाम आया तो हरियाणा में 10 सीटों में पांच-पांच सीटें दोनों के हिस्से में गई है। इस बार क्या होगा, क्योंकि अगर आप पिछले विधानसभा चुनाव के नतीजे पर नजर डालेंगे तो दुष्यंत चौटाला के साथ मिलकर के बीजेपी वहां सत्ता पर काबिज हुई थी। किसी भी एक पार्टी को बहुमत हासिल नहीं हुआ था। अभी हमारे साथ कुछ लोग हैं, उनसे बातचीत करेंगे कि इस बार हरियाणा विधानसभा चुनाव में क्या होगा, किसकी सरकार बन रही है। क्या लगता है सर, कांग्रेस का पट्टा है आपके ऊपर, क्या कांग्रेस वहां हाथ का पंजा लहरा पाएगी कि नहीं?
भूपेंद्र हुड्डा के नेतृत्व में कांग्रेस साठ से पैंसठ सीटें जीत करके सरकार बनाएगी और अक्टूबर चार बीजेपी हरियाणा से बाहर, ये हमारा वादा है।
ये ये एक नया नारा दे रहे हैं,
बिल्कुल, अक्टूबर चार बीजेपी हरियाणा से बाहर, ये बीजेपी हरियाणा से बाहर।
अक्टूबर चार बीजेपी हरियाणा से बाहर। क्यों भाई, क्यों, क्या दिक्कत है आपको?
बिल्कुल लोग परेशान हो चुके हैं बीजेपी सरकार से। हर लोगों को परेशानी दी है, किसान परेशान, व्यापारी परेशान, महिलाएं परेशान, महिलाओं पर अत्याचार, हर तरह से परेशान पब्लिक।
यार बीजेपी ने काम किया हरियाणा के अंदर,
नहीं, कुछ नहीं किया, झूठ, झूठे वादे, झूठे जुमले।
दो दो मुख्यमंत्री दिए हैं आपको, पहले खट्टर साहब थे, आप नायब सैनी आए हैं।
बिल चाहे कितने, चाहे कितने बदल लीजिए, सरकार कांग्रेस की बनेगी, भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री बनेंगे।
हम्म इतना कॉन्फिडेंस कहाँ से आ रहा है आप लोगों को?
बिल, बिल्कुल कह, जनता कह रही है।
अच्छा, हाँ,
हरियाणा में घूमे हम, आठ नौ महीने से घूमे हरियाणा में, लोकसभा चुनाव भी देखा है, अब भी हरियाणा में घूमे आठ नौ महीने से हम, बाकी हरियाणा में कांग्रेस सरकार बन रही है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म क्या लगता है सर, हरियाणा में जिस तरह जिस तरीके से लोकसभा चुनाव हुआ, पांच पांच सीटें दोनों के खाते में गए।
है कि ये जो आप जो लोकसभा चुनाव की बातें कर रहे हो तो हमारा वोट परसेंटेज बढ़ा है लोकसभा चुनावों में, बीजेपी से हमारा बहुत ज्यादा वोट है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
वो सीट आई पांच, वो कुछ सीटों पर हम मुकाबले में रह गए,
हम्म हम्म
तो ये हमारा जो वोट शेयर है वो बढ़ा है।
हम्म।
और ये इनने मुख्यमंत्री बदलने से, ऐसे करने से, इनने सही काम किए होते तो क्यों मुख्यमंत्री बदलते?
हम्म।
अब इनके मंत्री जेपी दलाल बोल रहे हैं भाई हम छह महीने में सरकार गिना गिराएंगे
हाँ, वो कह रहे हैं कि कांग्रेस अगर यहाँ सरकार बना भी लेती है तो हम सरकार गिरा देंगे।
तो ये बौखलाहट बताती है कि ये हार चुके हैं, इनकी सरकार नहीं आ रही है।
अरे सर जी चुनाव तो होने दीजिए, चुनाव तो होने दीजिए।
इसकी स्टेट नहीं, वो हो रहा है, जनता, जनता की आवाज है, जनता की आवाज है, जनता ने मन बना लिया।
हाँ? अरे चुनाव तो होने दीजिए, आप पहले कैसे बोल दीजिएगा हार चुके हैं?
हाँ हो
हाँ?
नहीं, इसने हार माननी है जेपी दलाल ने।
अच्छा।
जब ये बोल रहा है सरकार गिरा देंगे कांग्रेस की, इसका मतलब हमारी सरकार तो बन रही है ना।
हम्म।
ये तो खुद जेपी दलाल जी बोल रहे हैं, ये तो उनकी स्टेटमेंट है, मेरी थोड़ी है। तो मैं तो इसके ऊपर बोल रहा हूँ, जो वो ये कह रहा है अभी सरकार गिरा देंगे तो हमारी सरकार बन रही है।
हम्म। हम्म।
उसके मुख से ये बात खुद दलाल जी के मुंह से बोल ली है दलाल जी ने, तो हमारी सरकार बन रही है, इसीलिए तो बोला।
हम्म। तो हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बन रही है।
हरियाणा में कांग्रेस की पैंसठ सत्तर सीटें आएंगी, सरकार बन रही है, हुड्डा जी सीएम बनेंगे, उनके नेतृत्व में अच्छा काम होगा, पहले भी अच्छा करवाया उन्होंने दस साल।
हम्म। अच्छा।
और हमारा जो अब मैन फोकस बेरोजगारी का, हुड्डा साहब का, भाई बुढ़ापा पेंशन छह हजार कर रहे हैं और जो भी चीजें हैं मैनिफेस्टो में हमारी वो सब लागू करेंगे।
हम्म। हम्म। आप बताइए सर, क्या डबल इंजन की सरकार आप लोगों को बेहतर नहीं लगी क्या?
हाँ, मैं सुरेंद्र सिंह ढिल्लों एडवोकेट हूँ, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट नारनौल में प्रैक्टिस करता हूँ। मैं दुष्यंत चौटाला जी का कार्यकर्ता रहा हूँ और जेजेपी से मेरे अच्छे संबंध थे, लेकिन दुष्यंत चौटाला जी की कार्यप्रणाली से मैं तंग आकर मैंने ये जेजेपी को अलविदा किया।
अच्छा। हम्म। क्या ऐसा था जो आपको तंग आ, आपको तंग आ गया?
इन्होंने वायदे किए लेकिन वायदे निभाए नहीं।
हम्म।
बेरोजगारों के साथ धोखा किया, आम पब्लिक के साथ धोखा किया।
हम्म। हम्म।
इक्यावन सौ की बात करते थे ये, इक्यावन सौ इन्होंने बुढ़ापा पेंशन नहीं लागू की।
हम्म।
और जो आज के टाइम है, गली गली के अंदर, शहर मोहल्लों के अंदर केवल एक आवाज है, चौधरी दीपेंद्र, भाई deependra Singh Hooda, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा।
हम्म।
इन्हों, इनके ऊपर पूरा हरियाणा विश्वास करता है। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं, क्योंकि हमारे पास देखिए मैं एडवोकेट हूं
अरे आप न दुष्यंत सिंह चौटाला के एक कर्मठ कार्यकर्ता रह चुके हैं, आप कह रहे हैं कि हुड्डा की तरफ कैसे जा रहे हैं आप?
जी, इसलिए जा रहा हूं क्योंकि हुड्डा साहब ने पहले दस साल आ, काम किया, हरियाणा के अंदर दो योजना लगातार आ, आ, सरकार बनाई, उन्होंने बड़े बेहतरीन काम किए और एक लोकप्रिय नेता है वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
और दुष्यंत चौटाला जी और दीपेंद्र हुड्डा के अंदर रात और दिन का फर्क है। भाई दीपेंद्र हुड्डा जो कहते हैं वो करते हैं, और भाई दुष्यंत चौटाला जी जो कहते हैं वो करते नहीं हैं। उन्होंने सिर्फ झूठ की राजनीति की,
तो बीजेपी के साथ सरकार में थे, डिप्टी सीएम थे, तो काम तो किए होंगे ना?
नहीं काम नहीं किए। काम किए होते तो मैं क्यों छोड़ के आता। जेजेपी को आज तकरीबन लोगों ने छोड़ दिया, जितने भी कार्यकर्ता थे रुष्ट होकर चले गए।
हम्म।
आज केवल एक ही आशा की किरण है, भाई दीपेंद्र हुड्डा, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा। उन्होंने हिसाब मांगो जो रैली निकाली, जो पद यात्रा की, आज हर हरियाणा के कोने कोने के अंदर वो सफल रही। क्यों सफल रही? कि जनता चाहती है काम। इन लोगों ने बीजेपी और जेजेपी वालों ने कोई काम नहीं किया, इन्होंने सिर्फ झूठ बोलने के सिवा कुछ नहीं किया। मैं दावे के साथ कह सकता हूं, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और भाई दीपेंद्र हुड्डा के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाता है कांग्रेस पार्टी का, पैंसठ से सत्तर सीटें आएंगी। हमारे पास पब्लिक डीलिंग का काम है, एडवोकेट है, क्लाइंट आते हैं, दुनिया आती है हजारों की तादाद के अंदर। वो बोलते हैं, अपने आप बोल रहे हैं कि अब की बार कांग्रेस।
लोग अब भयभीत नहीं है, क्योंकि अब आचार संहिता, ये झूठे मुकदमे बनाने में मशहूर, बड़े ही वो हैं, लेकिन झूठे मुकदमों से अब जनता ना डरने वाली है, ना ही किसी प्रकार से वो करने वाली है।
हम्म।
अब हिसाब देगी जनता इनको कांग्रेस के हाथ के ऊपर चोट मारकर, और 4 अक्टूबर को यहाँ चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी को मुख्यमंत्री बनाकर एक आम जन की सरकार जो है बने, बनेगी और जन कल्याणकारी नीतियां जो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और भाई दीपेंद्र हुड्डा की हैं वो लागू होंगी, मैं दावे के साथ कहता हूं।
हम्म। डबल इंजन की सरकार आप लोगों को अच्छी लगी कि नहीं लगी?
आपका धन्यवाद। मैं अनिल कुमार फांडन, प्रदेश के वरिष्ठ उपाध्यक्ष, हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी एससी विभाग।
हम्म।
सर, डबल इंजन की सरकार हरियाणा में ही नहीं, इस भारत देश के प्रत्येक राज्य के अंदर फेल है, चाहे वह यूपी हो, हरियाणा हो या और कोई स्टेट हो।
हम्म।
आज हमारी केंद्र की सरकार शायद हमारा देश आज़ाद होने से थे और आज तक जितना हमारा है मोदी सरकार और ये अमित शाह इस देश को, भारत देश को गर्त में डाल दिया।
हम्म।
इन्होंने सारी सरकारी एजेंसियों को बेच डाला, जो हमारे भारत देश को कांग्रेस पार्टी की विचारधारा ने आजाद कराया। आजाद करवाने के बाद में इस देश में एम्स बनाई, रेलवे चली, जल के अंदर पनडुब्बी चली, आकाश में एरोप्लेन चले, लेकिन आज उन सभी का प्राइवेट, सबका निजीकरण कर दिया।
ये हरियाणा की धरा है, यहाँ बड़े-बड़े सूरमा पैदा हुए हैं।
हम्म।
जिस जिले से हम आते हैं वो बीरबल की नगरी है।
हम्म।
हम इनको मुंह तोड़ जवाब इस चीज के देंगे कि चारों विधानसभा क्षेत्रों से हम कांग्रेस के प्रत्याशियों को जिताकर और विधानसभा भेजने का काम करेंगे। हमने वो दौर भी देखा है उन्नीस सौ सतासी के अंदर चौधरी देवीलाल जी ने जो एक इतिहास रचने का काम किया था, वो ही अब दौर आ गया है। चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और भाई deependra Singh Hooda के नेतृत्व में हम पिचहत्तर से ज्यादा सीटें जीतकर और एक इतिहास रचाने का काम करेंगे। और वो कहते हैं कि छह महीने में सरकार गिराएंगे, आप गिरा के तो देखिए, ये पब्लिक है, ये सब जानती है, आपको इतनी सीट देगी नहीं कि आप गिरा पाओगे। ये चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी जो हैं ये लौह पुरुष हैं हरियाणा के और युग पुरुष की श्रेणी में आते हैं।
हम्म।
मैं कहूंगा कि इनके पास जो तजुर्बा है उस तजुर्बे का इस्तेमाल कर कर, और भाई दीपेंद्र हुड्डा की सादगी देखिए आप, हर कार्यकर्ता उनको एक भगवान के रूप में स्वीकार कर रहा है, क्योंकि भाई दीपेंद्र हुड्डा के अंदर वो एक छवि है जिसकी हर कार्यकर्ता चाहत रखता है, कल्पना करता है। भाई दीपेंद्र हुड्डा कार्यकर्ताओं को अपने हृदय से ज्यादा प्यार करते हैं। जहां कार्यकर्ता को पानी की आवश्यकता होती है वहां दीपेंद्र हुड्डा जी खून देने को तैयार रहते हैं और अपने कार्यकर्ता के लिए जान न्योछावर करने को तैयार रहते हैं। मैं तो ये कहूंगा कि मेरा सौभाग्य है कि मैंने दुष्यंत चौटाला जी को छोड़कर और भाई दीपेंद्र हुड्डा जी का हाथ पकड़ा है। मैं मेरी खुशनसीबी है।
ये आपकी खुशनसीबी है।
मैं कहता हूं ऐसे नेता को अगर मैं 25 साल पहले, 25 साल मैं चौधरी देवीलाल परिवार से जुड़ा रहा, मैं, मेरा दुर्भाग्य था वो, वो 25 साल एक तरफ और भाई दीपेंद्र हुड्डा जी के साथ एक पल वो बराबर है।
हम्म। देख लिए कोई गलती तो नहीं हो गई होगी कहीं?
बिल्कुल गलती नहीं की, ये मैंने ताल ठोक कर कहता हूं, दीपेंद्र हुड्डा जी जैसा कोई नेता हुआ ना हुआ और ना होगा।
हाँ? नायब सैनी है, नायब सैनी है वहाँ भी मुख्यमंत्री, कह रहे कि फिर दोबारा आ रहे हैं।
ये जनता बता देगी चार तारीख को इनको जमुना पार छोड़ के आएगी।
हाँ।
जन जी जमुना पार छोड़ के आएगी, हरियाणा में भी नहीं रखेंगे इनको, लोग बाग ऐसी हालत कर देंगे इनकी।
जमुना पार। अच्छा। हम्म। हम्म।
ये आज जो है हर वर्ग त्रस्त है।
हम्म।
हरियाणा के अंदर छत्तीस बिरादरी का कोई नेता है तो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा है, भाई दीपेंद्र हुड्डा है। हम इनके नेतृत्व के अंदर अपना तन मन और धन से हर कार्यकर्ता जी तोड़ मेहनत करके चार अक्टूबर को जो रिजल्ट आएगा वो पिचहत्तर पार होने का भी काम करेगा।